Hello students, welcome to competition roof channel. विद्यार्थियों, आज जो है हम पद्य खंड को आगे बढ़ाएंगे। अभी तक मैं आप लोगों को दो कविताएं उपलब्ध करवा चुकी हूँ एमसीक्यूज़। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उन्हें भी देख लें। और आप लोगों ने I hope अपना जो गद्य और पद्य खंड है उसको एक बार पढ़ लिया होगा। यदि नहीं पढ़ा है तो कृपया उसको पढ़ लीजिए, क्योंकि पाठों के अंदर से आपके प्रश्न बनेंगे। और मैंने आपको शार्ट नोट्स भी उपलब्ध करवाए हैं और ये शार्ट नोट्स मैं आप लोगों को हमारे Telegram Channel के माध्यम से उपलब्ध करवा रही हूँ। तो आप टेलीग्राम लिंक से भी जुड़ जाइएगा। वहाँ पर मैंने आपको एन ई पी 2020 के क्वेश्चन, वितान भाग दो के मैंने आप लोगों को, यानी जो ट्वेल्थ में वितान लगी हुई है वो मैंने आप लोगों को उपलब्ध करवा दिए हैं। उन्हें भी आप एमसीक्यूज़ को ज़रूर लगाइए। मैंने वन लाइनर भी आप लोगों को मटेरियल उपलब्ध करवाया है, तो आप इन सबको कर लीजिएगा। तो चलिए, आज हमारे पद्यखंड की तीसरी वीडियो है। आपने नाम देख ही लिया होगा, कुंवर नारायण जी की कविता है, कविता के बहाने बात सीधी थी पर। तो चलिए, कविता के बहाने, कविता के रचनाकार कौन है? कुंवर नारायण जी है। कविता किस के बहाने एक उड़ान है? चिड़िया के बहाने एक उड़ान बताई गई है। कविता फूलों के बहाने क्या है? कविता फूलों के बहाने क्या है? खिलना है। कविता किसके बहाने खेल रही है? बच्चे के बहाने कविता खेल रही है। सब घर एक कर देने का आशय है कि भेदभाव नहीं रखना, कि जिस प्रकार से बच्चे कोई भेदभाव नहीं रख रखते हैं उसी प्रकार से हमें भी कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। बात सीधी थी पर कविता के कवि कौन है? कुंवर नारायण जी हैं। आगे बढ़ते हैं। सीधी सी बात किसके चक्कर में फंस गई? अलंकारों के चक्कर में फंस गई थी। कवि किसे पाने की कोशिश करता है? कवि अपनी बात को पाने की फिर से कोशिश करता है। बात बाहर निकलने की अपेक्षा कैसी हो गई? बात जो है उसका अर्थ निकालने की बजाय वो और भी पेचीदा हो गई, कठिन हो गई। कवि क्या कर्तव्य कर रहा था? कवि बात सुलझाने की कोशिश कर रहा था। बात कवि के साथ कैसी खेल रही थी? बात जो है कवि के साथ कैसे खेल रही थी? बच्चे के समान खेल रही थी। बात की चूड़ी मर जाना मुहावरे का प्रयोग है, बहुत बार पूछा गया है। प्रभावहीन हो जाना कि बात की चूड़ी ही मर जाती है। बात की पेंच खोलना तो मतलब स्पष्ट होना कि बात में पेंच कौन सा लगा हुआ था। बात का शरारती बच्चे की तरह खेलना, बात का मतलब कहना, बात समझ नहीं आना बात को। मुझे पसीना पोंछते देखकर पूछा मैं अलंकार है कौन सा है? मुझे पसीना पोंछते हुए देखकर पूछा मैं अनुप्रास अलंकार है। कुंवर नारायण का जन्म किस सन में हुआ था? 1927 ईस्वी में हुआ था। कुंवर नारायण द्वारा प्रबंध काव्य कौन सा है? आत्मजयी है। बहुत बार पूछा भी गया है आत्मजयी प्रबंध काव्य इनका, याद रख लीजिएगा। कुंवर नारायण को किस कवि किस कवि नाम पर सम्मान मिला था? किस रचना पर? कदी नहीं है यहाँ पर, किस रचना पर सम्मान प्राप्त हुआ था? तो किस कवि के लिए उनको मिला? यहाँ पर कवि की जगह क्या है? कवि। उन्होंने किस पर लिखा था? कबीर पर लिखा था, इसके लिए उनको सम्मान भी मिल चुका था, कबीर सम्मान।
कविता के बहाने कविता कवि के किस संग्रह से ली गई है? इन दिनों से। तो कविता के बहाने किससे ली गई है? इन दिनों से। अच्छे से याद कर लीजिएगा। बात सीधी थी पर कविता कवि के किस काव्य संग्रह से ली गई है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इन दिनों कोई दूसरा नहीं, आमने सामने या चक्रव्यूह, इनमें से कौन सा है? कोई दूसरा नहीं। तो ये याद रखना, बात सीधी थी कोई दूसरा नहीं है। और हमने उससे पहले पढ़े कविता के बहाने, ये किससे ली गई है? ये इन दिनों से ली गई है। और बात सीधी सी किससे ली गई है? कोई दूसरा नहीं है से ली गई है। ये देखो पूछ सकता है विद्यार्थी, अच्छे से याद कर लीजिएगा। कविता किसका खेल है? कविता सारा किसका खेल है? शब्दों का खेल है। बात सीधी थी पर आ, में किसकी सहजता की बात की गई है? भाषा की सहजता की बात की गई है। कविता की उड़ान में कौन आ, नहीं जान सकता? कविता की उड़ान को चिड़िया जान नहीं सकती। कविता के पंख लगा आ, उड़ने से क्या तात्पर्य है? कल्पना करना तात्पर्य है। बिना मुरझाए महकने के माने में अनु, अनु, अलंकार है, अनुप्रास अलंकार दिया गया है। बात बाहर निकलने की अपेक्षा कैसी हो गई? पेचीदा हो गई। आडंबरपूर्ण शब्दों के प्रयोग से माला कैसी हो रही है? अस्पष्ट हो रही है। कुंवर नारायण किस संवेदना की कृति है? कुंवर नारायण किस संवेदना कृति कौन सी है? नागर। ये याद रखना, नागर कविता, नागर इनकी संवेदना कृति है। बात सीधी थी पर मैं कवि ने किस पर बल दिया है? भाषा की सहजता पर बल दिया है। अच्छी कविता का बनना सही बात का सही किससे जुड़ना है? शब्दों का जुड़ना है, शब्द होगा यहाँ पे। बात की पंच योजना से कवि का क्या तात्पर्य है? बात का स्पष्ट होना। कवि से शरारती बच्चे के समान कौन खेल रहा है? बातें। कवि से शरारती बच्चे के समान भाषा आएगा यहाँ पे, बातें नहीं होगा। का उत्तर में इसका क्या होगा? भाषा होगा। एक बच्चे के समान वह खेल रही है। भाषा के साथ साथ बात कैसी होती गई? पेचीदा होती गई। भाषा के क्या करने से बात और अधिक पेचीदा हो गई? बात को तोड़ने मरोड़ने से, उल्टे फेरने से, घुमाने फिरने से, उपरोक्त सभी से, सभी के कारण हो गई थी। बात कवि के साथ किसके समान खेल रही थी? बच्चे के समान खेल रही थी। कवि ने कविता के लिए क्या उपमान दिया है? खेल दिया है। बात जरा टेढ़ी फंसने का मूल कारण क्या है? अर्थवाद। बिना मुरझाए क्या महकती है कविता? चलिए अब इसे कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी देख लेते हैं। कविता के बहाना तो याद हो ही गया, कुंवर नारायण जी। कविता के बहाने कविता को किस काव्य संग्रह से लिया गया है? इन दिनों से लिया गया है। कविता किस भाषा में लिखी गई है? खड़ी बोली में लिखी गई है। कविता के बहाने कविता में कौन सा छंद है? कविता छंद मुक्त छंद है। कविता के बहाने कविता में किस प्रकार की शिल्प शैली है? बिंब प्रधान शैली है। कविता के बहाने कविता में किसके अस्तित्व पर विचार किया गया है? कविता के अस्तित्व पर विचार किया गया है। कविता पढ़ते और लिखते समय कौन से बंधन छूटे हैं? देश, काल और परिस्थिति के बंधन छूटे हैं। कवि के लिए कविता क्या है? मन की उड़ान है। कवि के लिए कविता किसका खेल है? शब्दों का खेल है। कवि के लिए अपनी भावना व कल्पनाओं की अभिव्यक्ति का सबसे अच्छा साधन क्या है? कविता है। कविता के बहाने कविता के अनुसार प्रकृति कवि के लिए क्या है? कविता लिखने का साधन है।
कविता के बहाने कविता के अनुसार चिड़िया, फूल और बच्चे क्या हैं? अभिव्यक्ति के साधन हैं। चिड़िया भी, फूल भी और बच्चे भी अभिव्यक्ति के साधन हैं। कविता के बहाने कविता में किसकी, किन से समानता दर्शाई गई है? चिड़िया, फूल और बच्चे में समानता दर्शाई गई है। कविता की शक्ति दिखाने के लिए कवि ने किन किन उदाहरणों को सहारा लिया? चिड़िया को उड़ना, फूलों का खिलना, बच्चे का खेलना। कविता के बहाने कविता को पढ़कर अंत में क्या निष्कर्ष निकलता है कि कविता कालजयी होती है, मतलब कि उसका समय कभी भी समाप्त नहीं होता। किसकी उड़ान को सीमित बताया है? चिड़िया की। कविता की उड़ान कैसी होती है? व्यापक। कविता के पंख किसका प्रतीक है? कवि की कल्पनाओं का। कविता के पंख में कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. चिड़िया क्या जाने में कौन सा अलंकार है? प्रश्न अलंकार दिया गया है। कविता की उड़ान में कौन सा अलंकार है? कौन जान नहीं सकता? चिड़िया पहले भी आ चुका। चिड़िया अपने पंखों के सहारे उड़ती है और कविता किसके सहारे उड़ती है? कवि की कल्पनाओं के सहारे। इस कविता के अनुसार कविता और चिड़िया में क्या समानता है? दोनों ही उड़ान भर सकती हैं। कविता और चिड़िया की उड़ान में क्या अंतर है? चिड़िया की उड़ान एक सीमा तक है, जबकि कविता की उड़ान की कोई सीमा नहीं है। कविता में चिड़िया का वर्णन पीछे कवि का उद्देश्य क्या है? अपने मन के भावों को व्यक्त करना। बाहर भीतर में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार है, र वर्ण की आवृत्ति के कारण। कविता फूलों के बहाने क्या है? खिलना है। कविता के मन में किस तरह के भाव हैं? कवि के मन में किस तरह के, किस तरह खिलते हैं? फूल की तरह खिलते हैं। कविता के बिना मुरझाए खिले रहने व महकते रहने के रहस्य को कौन नहीं समझ पाता? फूल नहीं समझ पाते। फूल क्या जाने में कौन सा अलंकार? प्रश्न अलंकार। बिना मुरझाए महकने के माने इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार है। यहाँ पे क्या बिना मुरझाए महकने के मायने क्या होते हैं? से कैसे कविता का प्रभाव चिरस्थायी होता है कि बिना मुरझाए हुए भी वो हमेशा क्या होती है? महकती रहती है। लेकिन फूल एक समय के बाद मुरझा जाते हैं। इसलिए कविता को जो है यहाँ पर कवि ने जो हमारे फूल है उनसे भी अधिक महत्ता उसको दी है। कविता और फूल दोनों में क्या समानता है? दोनों ही खिलते और महकते हैं। फूल की अंतिम परिणति क्या होती है? मुरझाना। बिना मुरझाए सदियों तक कौन महकती है? कविता महकती रहती है। कविता सदियों तक महकती रहती है। इस कथन का आशय कि कविता कालजयी होती है। कविता और फूलों के महकने में क्या अंतर है कि फूल कुछ ही समय के लिए महक लेते हैं, लेकिन कविता कालजयी होती है। फूल कविता से कम प्रभावशाली किस प्रकार हैं? फूल कुछ समय बाद मुरझा जाते हैं। कविता किसके बहाने खेलती है? बच्चे के बहाने खेलती है। सब घर एक कर देने का आशय क्या है? भेदभाव भुला देने या भेदभाव नहीं रखना। बच्चों के खेलते समय कौन से बंधन टूट जाते हैं? अपना पराया धर्म, जाति और संकीर्णता के बंधन टूट जाते हैं। इस कविता के अनुसार बच्चों के खेल की क्या विशेषता है? वो खेलते समय विभिन्न घरों के भेदभाव को मिटा देते हैं। बड़े लोगों के बीच की दूरी कौन मिटा देता है? बच्चे मिटा देते हैं। कवि का मन किस भावना से ऊपर उठकर सबको बच्चों के समान मानता है? अपने पराये के भेदभाव से ऊपर उठकर। कवि और बच्चों में समानता रखने का क्या कारण है? दोनों किसी सीमा को नहीं मानते और दोनों के लिए कोई अपना पराया नहीं है। बात सीधी थी पर के कवि कौन है? अब देखो विद्यार्थियों, यहाँ पर ये याद रखेंगे कि हमने एक पूरी कविता को याद कर लिया है, है ना। तो कविता ये हमारा हो चुका है। आप देखेंगे हमने लगभग फिफ्टी क्वेश्चन कर लिए हैं। अब आगे देखते हैं, बात सीधी थी। अभी हमने पढ़ा कविता के बहाने, जो किससे ली गई है, कई दिनों से काव्य संग्रह से ली गई है। अब बात सीधी थी पर यह किससे ली गई है, कोई दूसरा नहीं है, काव्य संग्रह से ली गई है। ठीक है विद्यार्थियों, तो इसके लेखक भी कौन है, कुंवर नारायण जी हैं। इस कविता में कवि किस बात को कहने, किस पर विशेष जोर देता है, भाषा की सरलता और सहजता पर देता है। ठीक है, एक अच्छी कविता बनाने के लिए क्या जरूरी बताया, सही जगह पर सही भाषा शब्दों का प्रयोग करना। बात सीधी थी पर कविता में कौन सी भाषा का प्रयोग हुआ है, खड़ी बोली का हुआ है। कविता में कौन सा छंद प्रयोग हुआ है, छंद मुक्त कविता है। बात को सही करने व भाषा को सरल बनाने के चक्कर में कवि ने कविता में क्या किया, कविता के शब्दों में थोड़ा बदलाव किया। कविता में थोड़ा बदलाव कर कविता को ठीक करने के चक्कर में कौन भाषा कैसी हो गई और अधिक भी जटिल हो गई। कवि किसे पाने की कोशिश करता है, बात को पाने की कोशिश करता है। किस कारण बात पहले से और अधिक पेचीदा हो गई, तोड़ने मरोड़ने, उलटने उलटने पलटने, घुमाने फिरने। ये चारों शब्दों को याद रखिए विद्यार्थियों, क्योंकि वो एक ऑप्शन ऐसा देगा जो इनसे अलग होगा पर इनसे मिलता जुलता होगा, तो इसलिए कविता में जो शब्द आए हैं उनको हमें ध्यान रखना है। उल्टा पुल्टा, तोड़ा मरोड़ा, घुमाया फिरा में कौन सा अलंकार है, अनुप्रास अलंकार दिया गया है। बात की पेच खोलने से कवि का तात्पर्य है बात को स्पष्ट करना। दो वस्तुओं को जोड़ने के लिए पेच में क्या क्या होना आवश्यक है ताकि वस्तुओं पर पेच की पकड़ मजबूत हो, चूड़ियों का खांचे का होना आवश्यक है। पेच को अच्छी तरह से कसने के लिए किस दिशा में घुमाना आवश्यक है, सीधी दिशा में, इसलिए कविता का नाम रखा गया बात सीधी थी पर। गलत दिशा में घुमाने से पेंच पर क्या प्रभाव पड़ेगा, पेच कसने के बजाय खुलने लगेगा। जबरदस्ती पेच कसने की कोशिश में क्या होगा, पेंच की चूड़ियां टूट जाती है, इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि बात की चूड़ियां मर गई। कविता के भाव को समझे बिना कविता में क्या करने लगे, चमत्कारिक एवं बनावटी भाषा का प्रयोग करने लगे। कविता में कवि के कर्तव्य किसे कहा गया है, बनावटी भाषा के प्रयोग को कहा गया है। आडंबरपूर्ण शब्दों व बनावटी भाषा के प्रयोग से भाषा कैसी रहती है, अस्पष्ट होती है। कविता के कर्तव्यों, कविता में बनावटी प्रयोग को देखकर तमाशबीनों ने क्या किया था, उसकी झूठी तारीफ व वा, वाही वाही की थी। यहाँ पर तमाशबीनों किसको बोला गया है, दुनिया के लोगों को बोला गया है। अपनी झूठी तारीफ व वाही वाही को सुनकर कवि कैसा महसूस करते हैं, खुशी का अनुभव कर रहे हैं। कवि करतब दिखाकर क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं। पेच में चूड़ी मर जाना, बात का प्रभावहीन हो जाना। बनावटी भाषा के प्रयोग से कविता कैसी हो गई है, एक दिन प्रभावहीन व उद्देश्यहीन हो गई है। अंत में कविता क्या बनकर रह गई, शब्दों का एक समूह मात्र बनकर रह जाती है। शरारती बच्चे के समान कवि से कौन खेल रहा है? बात खेल रही है। बात कवि के किसके समान खेल रही है? शरारती बच्चे के समान। कविता में भाषाओं का सही प्रयोग न करने से परेशान कवि को देखकर बात रूपी नटखट बच्ची ने उनसे क्या पूछा? क्या कवि ने सरल, स्वाभाविक व सुविधाजनक तरीके से भाषा का प्रयोग करना नहीं सीखा? एक बच्चे की तरह उसने इस प्रकार से प्रश्न पूछा था। पसीना पहुँचते ठीक ठाक हार कर में अनुप्रास अलंकार दिया गया है। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, इसमें कौन सा अलंकार है? मानवीकरण अलंकार है। कविता के बाद के तुलना पेज से की गया कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार दिया गया है। क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना नहीं सीखा? यहाँ पर बात कवि से प्रश्न पूछ रही है, कौन सा अलंकार है? प्रश्न अलंकार है। अब थोड़ा कुंवर नारायण जी के बारे में विद्यार्थियों हम जान लेते हैं। कुंवर नारायण जी का जन्म 1927 ईस्वी में उत्तर प्रदेश में हुआ था। नारायण जी की मूल विधा क्या है? कविता है। और कुंवर नारायण जी ने कविता के अलावा और कौन सी विधा में लेखन कार्य किया? इन्होंने चिंतन परक लेखन लिखा है, कहानियां और सिनेमा समीक्षाएं भी लिखी हैं। कुंवर नारायण ने प्रबंध काव्य की रचना की है, आत्मजय की की है। कुंवर नारायण किस संवेदना के कवि माने जाते हैं? नागर संवेदना के कवि माने जाते हैं। कुंवर नारायण नारायण को कौन से पुरस्कार मिल चुके हैं? देखो, साहित्य अकादमी पुरस्कार, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि साहित्य अकादमी पुरस्कार कुंवर नारायण जी को किस विधा के लिए मिला है। कुमारन आशान पुरस्कार, व्यास सम्मान, प्रेमचंद पुरस्कार, लोहिया सम्मान, कबीर सम्मान, ज्ञानपीठ पुरस्कार। यदि आपने लास्ट तक वीडियो देखी है तो क्वेश्चन का आंसर जरूर डालें। देखती हूँ आप कितने क्लास को सीरियसली ले रहे हो और कितनी अपनी तैयारी आप बेस्ट कर रहे हो। कुंवर नारायण ने काव्य लेखन की शुरुआत 1950 से की थी। इनकी पहली रचना थी चक्रव्यूह। प्रथम रचना चक्रव्यूह उन्होंने कब लिखी थी? 1956 में इन्होंने लिखी थी। अब हम अगली कविता कल करेंगे विद्यार्थियों। तो आज हमने दोनों कविताओं के लगभग 50-50 MCQs यानी कि 100 MCQ करे हैं। इससे बाहर इन कविताओं से एक भी प्रश्न आपसे नहीं पूछेगा, तो वीडियो को 2 से 3 बार आप लगा लीजिएगा, कविता का सार पढ़ लीजिएगा, कविता के अलंकार पढ़ लीजिएगा अच्छे से, और जो मैंने लेखक परिचय करवाया है इससे संबंधित जो प्रश्न पूछा उसको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं विद्यार्थियों अगली वीडियो में कुछ अच्छे के साथ, कुछ नए के साथ। अपनी तैयारी को बेहतर करते रहिए और सिलेक्शन आपका ज़रूर होगा। बस अपनी मेहनत में कोई आपको लाइफ में कभी रिग्रेट न रह जाए कि आपने ये कर लिया होता तो आप टीचर बन जाते हैं। अपनी मेहनत में कोई कमी मत आप छोड़िए। चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। अगली वीडियो अगली कविता पर ही होगी, ठीक है विद्यार्थियों। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।